नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए हम यहाँ पर कुछ प्रश्न हल करते हैं। पहला प्रश्न कहता है कि किसी प्रयोग में नमक के अम्ल के एक विलयन का तापमान 30 डिग्री सेल्सियस और 35 डिग्री सेल्सियस के बीच ही रखना है। फ़ारेनहाइट पैमाने पर तापमान का परिसर ज्ञात कीजिए। यदि सेल्सियस से फ़ारेनहाइट पैमाने पर परिवर्तन सूत्र यहाँ पर यह दिया गया है, जहाँ सी और एफ़ क्रमशः तापमान को अंश सेल्सियस तथा अंश फ़ारेनहाइट में निरूपित करते हैं। यानी कि यहाँ पर हमें क्या चाहिए? जो विलयन है, यानी कि जो सॉल्यूशन है, उसका तापमान 30 डिग्री सेल्सियस और 35 डिग्री सेल्सियस के बीच। इसे हम किस तरीके से लिखेंगे? हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि जो C है वो 30 से अधिक व 35 से कम होना चाहिए, है ना? C यहाँ पर क्या निरूपित कर रहा है? अंश सेल्सियस को निरूपित कर रहा है। क्या इतना क्लियर है? हमें यहाँ पर निकालना क्या है? हमें यहाँ पर फ़ारेनहाइट पैमाने पर तापमान का परिसर, जैसे कि ये क्या है? ये सेल्सियस पैमाने पर तापमान का परिसर है, यही हमें फ़ारेनहाइट पैमाने पर ज्ञात करना है। तो हम यहाँ पर क्या चाहिए? हमें यहाँ पर चर चाहिए होगा जो कि फ़ारेनहाइट को निरूपित कर रहा है। तो आप देख सकते हैं कि C बराबर ये होता है, ये हमें दिया गया है। तो क्या हम इसे इस तरीके से लिख सकते हैं कि 30 जो है वो C की जगह आ जाएगा ये सूत्र, यानी कि five by nine F minus thirty two, ठीक है। और ये किससे कम होना चाहिए? 35 से कम होना चाहिए। क्या इतना क्लियर है? अब यदि हम इस असमिका को हल करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा? फ़ारेनहाइट पैमाने पर तापमान का परिसर मिल जाएगा। ठीक है, अब हम चाहते हैं कि यहाँ पर जो ये मध्य भाग है इसमें केवल चर हो, है ना, उसके अलावा हमें यहाँ पर कुछ भी नहीं चाहिए, तो हम इन्हें यहाँ से हटाएँगे। सबसे पहले हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले जो यहाँ पर ये है हम इसे हटा सकते हैं। और ये कैसे हटाया जाएगा, यदि मैं मध्य भाग को नौ बाई पांच से गुणा कर दूं, है ना, यानी कि यहाँ पर क्या आ जाएगा, ये पहले आप ऐसे ही लिख दीजिए और फिर हम इसमें इसका व्युत्क्रम यानी नौ बटे पांच से गुणा कर दें, और यही हमें क्या करना होगा, बाएँ पक्ष में यहाँ पर करना होगा, तो यहाँ पर हम नौ बटे पांच से गुणा कर देंगे और यही हमें दाएँ पक्ष में करना होगा, तो यहाँ पर भी हम नौ बटे पांच से गुणा कर देंगे। यहाँ से ये हो गया कैंसिल, यहाँ पर क्या आ जाएगा, ये छह आ जाएगा और ये आ जाएगा सात। क्या इतना क्लियर है? तो यहाँ पर आ जाएगा 54, ये किससे कम है, एफ माइनस थर्टी टू से, और ये किससे कम है, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री। ठीक है, अब यहाँ पर मध्य भाग में हमें दिख रहा है कि थोड़ा थोड़ा ये सरल होता जा रहा है। अब यहाँ पर ये माइनस थर्टी टू है, हम इसे यहाँ से हटाना चाहते हैं, क्या करेंगे हम, हम यहाँ पर प्लस थर्टी टू कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर बच जाएगा एफ, जब हम इसमें प्लस थर्टी टू करेंगे, यही हम करेंगे बाएँ पक्ष में, तो 54 में जब आप 32 ऐड करोगे तो क्या आ जाएगा 86, और यही आप करोगे दाएँ पक्ष में, तो यहाँ पर जब आप 32 ऐड करोगे तो क्या आ जाएगा 95। ठीक है, तो यहाँ पर ये क्या है, ये तापमान का फ़ारेनहाइट पैमाने पर आपने परिसर ज्ञात कर लिया। क्या इतनी समझ में आई बात? चलिए अब बढ़ते हैं और करते हैं अगला प्रश्न। अगले प्रश्न में दिया गया है कि एक व्यक्ति के बौद्धिक लब्धि, जिसे आईक्यू कहते हैं, मापन का सूत्र निम्नलिखित है। ठीक है, ये सूत्र है। अब यहाँ पर जो एमए है वो क्या है, व्यक्ति की मानसिक आयु, और जो सीए है वो उसकी कलानुक्रमी आयु है। कलानुक्रमी आयु मतलब जो आपकी आयु आप गिनते आए हैं, जो आपके हर जन्मदिन में आप गिनते हैं ना, हम इतने साल के हो गए, वो क्या है, वो आपकी कलानुक्रमी आयु है। यदि 12 वर्ष की आयु के बच्चों के एक समूह की आईक्यू असमिका, और ये आईक्यू के लिए असमिका दी गई है कि 80 से अधिक या बराबर और 140 से कम या बराबर द्वारा व्यक्त हो, तो उस समूह के बच्चों की मानसिक आयु का परिसर ज्ञात कीजिए। अब देखिए यहाँ पर जो ये 12 वर्ष है ये क्या है, उन बच्चों की कालानुक्रमी आयु है।
इतनी बात समझ में आई? आपको क्या दिया गया है? आपको दिया गया है, देखिए, आपको दिया गया है कि जो आईक्यू है उन बच्चों का, वो 80 से अधिक या उसके बराबर और 140 से कम या उसके बराबर है। आपको क्या ज्ञात करना है? मानसिक आयु, यानी कि एम ए है ना? इसका परिसर आपको ज्ञात करना है, यानी ये किससे अधिक या बराबर और किससे कम या बराबर होगा, ये आपको यहाँ पर ज्ञात करना है। और यहाँ पर सी ए हमें दिया गया है, सी ए कितना है? तो यहाँ पर जो ये 12 वर्ष दिया गया है ये सी ए है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आप लिखेंगे 80, आई क्यू की जगह क्या आ जाएगा? ये सूत्र यहाँ पर आ जाएगा, यानी कि M A upon C A into hundred और 140 यहाँ पर आ जाएगा। अब सी ए की जगह आप क्या लिखेंगे? 12 वर्ष लिखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा। क्या इतनी बात समझ में आई? अब देखिए, यदि आप इन सभी पक्षों में 10 से भाग दे दें, ठीक है, तो क्या होगा? आप देख सकते हैं ये यहाँ से हट जाएगा। इसके बाद आप यहाँ पर क्या देख सकते हैं, यदि आप यहाँ पर 12 से भाग दे दें तो ये 12 यहाँ से हट जाएगा, है ना। तो बाएँ पक्ष में क्या आ जाएगा? 96 आ जाएगा। यहाँ पर आ जाएगा एम ए गुणा दस और यहाँ पर क्या आ जाएगा? 14 गुणा बारह, जो कि हो जाएगा 168। अब आपको यहाँ पर जो ये चर है ये ज्ञात करना था और यहाँ पर इसके साथ में 10 है, तो हम क्या करेंगे, इसे 10 से भाग देंगे, है ना, और इसे 10 से भाग देंगे तो यहाँ पर बाएँ पक्ष तथा दाएँ पक्ष के साथ भी हम यही करेंगे, ठीक है ना। समझ में आया? तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 9.6 यदि आप 10 से भाग देंगे, यहाँ पर आ जाएगा एम ए और यहाँ पर आ जाएगा 16.8, यानी कि आपने यहाँ पर उन बच्चों के मानसिक आयु का परिसर ज्ञात कर लिया है। तो 12 वर्ष के समूह के बच्चे जिनका आईक्यू की असमिका ये है, ठीक है, उनके मानसिक आयु 9.6 के बराबर या उससे अधिक व 16.8 से कम या उसके बराबर होगी।